Hello guys, welcome back to your YouTube channel market mover. आज आपको मैं बताऊंगा कि स्टॉक मार्केट में एक salary जैसा अमाउंट आपके पास कैसे आएगा, आप कैसे इस चीज़ को तैयार कर सकते हैं। आ, मैं इस वीडियो पे पूरा आपको डिटेल्स बताने वाला हूँ। प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट होगी कि वीडियो को पूरा देखिएगा, बिना पूरा देखे आपको समझ में नहीं आने वाला है। देखिए ये चैनल है हमारा MARKET MOVER और यहाँ पे आपको बहुत सारे अपडेट्स मिलते हैं और हमारे मेंबर्स जो हैं उनको आ, मैं अपडेट करते रहता हूँ। देखिए ये गोल्ड मेंबरशिप जो लिए हुए हैं उनके साथ में मैंने एचपीसीएल और एशियन पेंट को आ, अभी हाल फ़िलहाल पे आ, दो दिन पहले ही एशियन पेंट आप देख पा रहे होंगे, एशियन पेंट, एशियन पेंट का प्राइस कितना था टू नाइन एट थ्री पे हमने अपने व्यूअर्स के साथ में प्रेजेंट किया था। थर्टी वन हंड्रेड का हमारा अप्रोच था इस स्टॉक पे। आज निफ्टी का टॉप गेनर था एशियन पेंट, आप जाके देख लीजिएगा निफ्टी का टॉप गेनर। देख लीजिए मैं बीएसई के वेबसाइट से आपको दिखा रहा हूँ, निफ्टी का जो टॉप गेनर था वो आज एशियन पेंट ही था। हमने देख लीजिए ये टॉप गेनर्स की लिस्ट है और अगर डेट आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा होगा और स्टॉक आपको एशियन पेंट का नज़र आ रहा होगा। और इस आप एचपीसीएल पे भी आप जाके देख सकते हैं, एचपीसीएल पे भी गिरावट नहीं आई थी। इवन स्टॉक मार्केट आज क्रैश हो रहा था, आपको पता होना चाहिए अच्छे तरीके से। लगभग 120 पॉइंट की गिरावट कल भी गिरावट थी, अच्छी खासी गिरावट थी। हमने अपने व्यूवर्स को पहले ही अलर्ट कर दिया था कि market is like a red bath और आप में एंट्री ना करें, अगले एक दो दिनों तक आप वेट एंड वॉच करें, आपको ज़्यादा ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, keep silent on the market today और टुमारो, कंटिन्यू रिलायंस इंट्रो। तो ये मैं अपडेट इसलिए बता रहा हूँ कि आप अगर हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो ज्वाइन बटन पे क्लिक करें और 599 के गोल्ड प्लान के साथ में आप हमारे साथ जुड़ जुड़िए। आपको इसमें क्लिक करना होगा, जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपको ऊपर पे अमाउंट 599 का ज्वाइन कीजिएगा, आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल का लिंक, साथ ही आपको मिलेंगे एड फ्री वीडियोस और टेक्निकल टूल्स की मदद और बहुत सारी डिटेल्स वाली वीडियोस स्टॉक्स के रिगार्डिंग, स्टॉक्स जो मैं जो बहुत सारा पोटेंशियल रखता है ऊपर जाने का। चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करूंगा और आपको बताना चाहूँगा इस वीडियो के माध्यम से कि कैसे आप स्टॉक मार्केट पे एक फिक्स्ड इनकम बना सकते हैं। तो देखिए एक चीज़ समझना होगा आपको। देखिए सबसे पहली चीज़ तो आपने स्टॉक मार्केट पे अगर लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट नहीं किया तो आप सोच लीजिए कि स्टॉक मार्केट पे बड़ा पैसा नहीं बना सकते हैं। मैं गारंटी दावे के साथ लिख के दे सकता हूँ कि जो लोग स्टॉक मार्केट पे आए हुए हैं, नौ मतलब कम सीख के बहुत सारे टेक्निकल एनालिस्ट हैं जिन्होंने स्टॉक मार्केट पे इंट्राडे करके और बहुत सारे एफ एंड ओ सेगमेंट से भी पैसा बनाया। बट अगर आप नहीं सीखे हो और आप चाहते हो कि मैं स्टॉक मार्केट पे डेली का काम करके और बहुत सारी चीज़ों को बिना समझे मैं स्टॉक मार्केट में पैसे बना लूँगा तो ये बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं आप। स्टॉक मार्केट को अभी के अभी छोड़ देना चाहिए। अगर आपके पास है टेक्निकल नॉलेज और मार्केट को अप्रोच करने का तरीका, साथ ही में पेशेंस और एक पूरा पूरा माइंड सेटअप, मतलब इमोशनल नहीं चलेगा स्टॉक मार्केट पर। आपको लॉस हो रहा, लॉस बेयर करना होगा, आपको प्रॉफिट हो रहा, वेट करना होगा। देखिएगा आप हमेशा ऐसा होता है कि प्रॉफिट जब होता है तो आप जल्दी उतावले हो जाते हैं, माल को काटने पे रहते हैं, बट उसी टाइम पे अगर आपको लॉस होगा तो आप वेट करोगे। ये सभी चीज़ों को अगर आप अवॉइड करना चाहते हैं तो आपके लिए सबसे फिट बैठता लॉन्ग टर्म। देखिए हमारा बेसिस है आज डिविडेंड यील्ड पे। जो डिविडेंड यील्ड को नहीं समझा है वो सोचिए मार्केट पे कुछ नहीं समझा। आप, आपने सोच लीजिए स्टॉक मार्केट पे अगर 10 सालों तक इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपका जो मंथली का डिविडेंड आएगा ना, वो डिविडेंड ही आपको पैसे इतना दे देगा कि आपकी salary से आ, कम नहीं होगी वो डिविडेंड। देखिए मैं कुछ खास इंपॉर्टेंट स्टॉक्स को आपके सामने प्रेजेंट करना चाहूँगा और यहाँ पे प्रेजेंट करते हुए आप एक चीज़ को देखते जाइएगा। ये देख लीजिए, ये वाली जो कॉलम है ना, ये डिविडेंड यील्ड की कॉलम है। 10% के आसपास में डिविडेंड है, यील्ड है I O C I O C L, Indian Oil Corporation Limited, आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। पी एन बी गिल्ट्स, इनका डिविडेंड है लगभग आप मान सकते हैं नौ, वही साढ़े नौ परसेंट का। कोल इंडिया साढ़े आठ परसेंट, एच पी सी एल साढ़े आठ परसेंट। मैं इसको क्यों दिखा रहा हूँ, मेरी ये मनोदिशा नहीं है कि आप इन सभी स्टॉक्स पे पैसे लगा के ही बैठे रहें। मैं आपको एक अप्रोच बता रहा हूँ कि साढ़े आठ नौ परसेंट का डिविडेंड यील्ड देने वाला एच पी सी एल का स्टॉक शेयर क्या ऊपर नहीं जाएगा? डेफिनेटली ऊपर जाएगा, ठीक है। इसमें से कुछ स्टॉक आपको सेलेक्ट करना होगा और सेलेक्ट करके आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा। आप मान के चलिए कि आपने बैंक पे 10 लाख रुपए रखे हुए हैं, ठीक है। आ, मैं ये चीज़ भी कहूँगा कि काफ़ी रिस्की होता है स्टॉक मार्केट, जिसके वजह से आ, बहुत सारे लोगों की ये परेशानी होती है। और बैंक आपको काट के 5% के आसपास में आप मान के चलिए, फाइव पॉइंट समथिंग फाइव मान के चलिए कि आपको ये आ, दे रही है साल भर में 5% का रिटर्न्स, ठीक है। और एक डिविडेंड यील्ड वाला शेयर जो साढ़े नौ दस परसेंट का है, तो आप मान के चलिए साढ़े नौ दस परसेंट का मतलब क्या है। मान लीजिए एच पी सी एल का प्राइस है दो सौ बहत्तर रुपये और इसका डिविडेंड यील्ड है एट पॉइंट सिक्स सेवन, तो आप मान के चलिए कि जब इसका आप मल्टीप्लायर निकालिएगा तो आपको मिलेगा लगभग अट्ठा आ, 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 मैं एट रुपीज़ का ही मैं मान रहा हूँ, एट परसेंट का डिविडेंड यील्ड है, तो 200 का हो गया सोलह रुपया और बहत्तर रुपये का आप मान के चल सकते हैं कि पाँच रुपया, पाँच रुपये समथिंग हो रहा, मतलब इक्कीस रुपये का डिविडेंड ये स्टॉक निकाल के देता साल भर में। ये डिविडेंड यील्ड है इसका साल भर का देने का। स्टॉक प्राइस से कंपेयर करके ही डिविडेंड यील्ड कैलकुलेट की जाती है। मैं आपको आ, समझा दूंगा ये चीज़, देख लीजिए एक आर्टिकल सब में आप समझ में आ जाएगा।
आ, ये देखिए, अगर किसी कंपनी का प्राइस है ट्वेंटी डॉलर, ठीक है, ट्वेंटी डॉलर मतलब शेयर, अगर शेयर की प्राइस है डॉलर ट्वेंटी और अगर वो उसका डिविडेंड यील्ड है फाइव परसेंट का, तो उसको मिलेगा एक डॉलर पर ईयर्स उनको डिविडेंड। मतलब अगर मैं इसे कैलकुलेट करूँ तो आप मान के चल सकते हैं कि इससे मल्टीप्लाई करके जो भी वैल्यू निकल के आ रही है आ, उस पर परसेंटेज लगा दिया गया। आप देख लीजिए ये परसेंटेज लगा दिया गया तो आपका जो वैल्यू निकल के आएगा वो वैल्यू जो होगा वो वन का होगा। आप देख रहे हैं ना, वन आया ना, ये वन आई जो वही है एक डॉलर की आपको आ, साल भर में डिविडेंड मिली। तो डिविडेंड से कैसे होगा काम, मैं ये नहीं कहता हूँ कि इसी स्टॉक पे लगाइए, बट जैसा I T का I T companies हैं, Infosys, Wipro, T C S, H D F C bank, I C I C bank, अभी मिड कैप शेयरों में I R C T C, Happiest Mind, Route Mobile और ना जाने जोमेटो I P O आ रहा है, उनकी अगर ग्रोथ होती है तो अगले अगले कुछ सालों में कंपनी अच्छी ग्रोथ दिखा सकती है। आ, अभी क्लीन साइंस का क्लीन साइंस का आईपीओ आया था, आ, उसके बाद जीएमआर इंफ्राटेक जो कंपनी आई थी दोनों हंड्रेड हंड्रेड परसेंट पे लिस्ट हुई। C D S L, B S C India, D Mart, कितने कंपनीज़ हैं। अगर आप मान लीजिए कि धीरे धीरे करके आप हम आप 10 लाख रुपए का एक पोर्टफोलियो तैयार करते हैं जो कि अगले 10 सालों में आप ये तैयार करेंगे, ठीक है। मान लीजिए सभी स्टॉक की एवरेज कैलकुलेशन अगर मैं करता हूँ कि पाँच परसेंट का डिविडेंड यील्ड देता है, तो पाँच परसेंट का डिविडेंड यील्ड अगर देता तो और अप्रोक्सीमेटली मान के चल सकते हैं, मैं एक सिंपल कैलकुलेशन बताता हूँ कि अगर आपने ये एचपीसीएल का स्टॉक उठा के रखा है लगभग फिफ्टी थाउजेंड का, ठीक है, तो अगर आप ये फिफ्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप मान के चल सकते हैं कि आपके पास होंगे अप्रॉक्स मान के चलिए कि चालीस शेयर के आसपास में, मान लीजिए पचास शेयर इसके लिए हुए हैं आपने, तो इसका इन्वेस्टमेंट कितने का होता आप मान के चलिए कितने का होगा। हंड्रेड का मैं लेके चलता हूँ तो हंड्रेड का प्राइस क्या हो जा रहा है, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड समथिंग का, ठीक है। तो आपने इतना पैसा इस स्टॉक पे लगा के रखा सत्ताईस हज़ार का, और अगर इसी तरह के अगर आपने 400 शेयर्स लेके रखे हैं तो अप्रोक्स आप मान के चलिए कि आपका एक लाख का इन्वेस्टमेंट होता है, जो कि स्टॉक मार्केट के एक बेहतरीन क्वालिटी के शेयर पे लगा हुआ, ठीक है। इसकी डिविडेंड यील्ड है साढ़े आठ परसेंट, स्टॉक का प्राइस है टू सेवेंटी टू। अगर ये स्टॉक का प्राइस थ्री हंड्रेड या फोर हंड्रेड तक पहुंचता है अगले तीन चार सालों में, और डिविडेंड यील्ड इसकी साढ़े आठ के जगह पे आठ या सात ही रहती है, मैं कम ही सोच रहा हूँ, तो लगभग अट्ठाईस रुपये का ये डिविडेंड आपको पे करेगी। और आपके पास है चार सौ चार सौ क्वान्टिटीज़, आप इसे मल्टीप्लाई कीजिए, आपको कितना डिविडेंड मिल रहा आप खुद ही कैलकुलेट कर लीजिए, तो आपको समझ में आएगा।
लगभग आप मान सकते हैं कि आपको ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये का डिविडेंड सिर्फ ये स्टॉक दे रहा है एक लाख के इन्वेस्टमेंट पे। आपको कितने पैसे मिल रहे हैं साल भर के? ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये। और स्टॉक का जो प्राइस बढ़ा और उसके हिसाब से जो आपकी कैपिटल ग्रोथ हुई वो अलग है। और साथ ही में तो आपने देखा कि एक सिर्फ एचपीसीएल के शेयर में आपने ग्यारह हज़ार रुपये का डिविडेंड साल भर में आपके पास आएगा। और अगर आप बैंक पे एक लाख रुपये रखते हैं तो सिर्फ आपको पाँच हज़ार रुपये के आसपास में आपका पैसा आएगा जो आपको मंथली दिया जाएगा। ठीक है, तो मैं बेसिकली ये समझाना चाह रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप एचपीसीएल पे ही पैसे लगाएं। जो भी स्टॉक उठा रहे हैं जिसकी डिविडेंड यील्ड बहुत अच्छी है, कंपनी ग्रोथ वाली है, जैसे आईआरसीटीसी एक डिविडेंड पेयर स्टॉक है, पोटेंशियल आगे बहुत दिखता है, डी मार्ट पोटेंशियल बहुत दिखता है, इन्फोसिस पोटेंशियल और company evergreen, happiest mind technology, Route Mobile. आप एक पोर्टफोलियो तैयार कर सकते हैं ना, जितनी कंपनीज अभी लिस्टिंग हो रही है उन सभी कंपनीज में से भी अच्छी अच्छी कंपनीज़ को जो आगे चल के एक अच्छा डिविडेंड पेयर मिड कैप से इस लार्ज कैप की तरफ जाएगा और अच्छा अच्छा चीज़ आपके पास निकल के आएगा, मतलब निकल के आएगा आगे आने वाले टाइम में। तो जब आप पंद्रह साल के बाद में अपने आप को देखेंगे तो आपका पोर्टफोलियो लगभग दस बारह लाख की हो जाएगी और आपका इन्वेस्टमेंट अगर तब भी चलता रहा तो बीस पच्चीस सालों में आपका पोर्टफोलियो लगभग बीस लाख के आसपास में हो जाएगा। और डिफरेंट डिफरेंट स्टॉक से आपको डिविडेंड इतने आएंगे कि आपको लगेगा कि मेरी तो मंथली salary जितनी है उसको मैं अगर मल्टीप्लाई करूँ ट्वेंटी ट्वेल्व से, मान लीजिए आपकी salary है पचास हज़ार के आसपास में और अगर आप इसको करते हैं तो छः लाख के आसपास में आपका साल भर का salary आता है, जो कि एक रिटायरमेंट के बाद में नहीं आएगा। तो आप देखिएगा कि डिविडेंड से आपको ऑलमोस्ट आप मान सकते हैं तीस से चालीस पचास हज़ार रुपया आराम से आ जाएगा बीस लाख के पोर्टफोलियो पे, अगर आपने अच्छी तरीके से मैनेज किया हुआ है तो स्टॉक की, जो कि क्वालिटी का स्टॉक है और साथ ही डिविडेंड यील्ड भी उस कंपनी की बहुत बेहतरीन है। ठीक है, सारे डिविडेंड यील्ड वाले कंपनीज ही नहीं रखनी है, कुछ ऐसे भी कंपनीज रखनी है जो पोटेंशियल रखता है आगे बढ़ने की, डिविडेंड मिले या ना मिले, बट पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है उस स्टॉक पे। तो ये मैं बेसिकली आपको एक बताना चाह रहा था आगे के लिए कि अगर आप ऐसा सोच के एक इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा। आने वाले दस पंद्रह सालों बीस सालों के बाद में जब आप अपने आप को पीछे देखेंगे तो आप सोचेंगे कि हमने एक बहुत अच्छा काम किया था जिसके वजह से हमारे पास में मंथली का रेगुलर इनकम आप पाएंगे। तो ये एक बेसिकली नॉलेज थी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़रूर अपने को शेयर कीजिए इस वीडियो को उन लोगों तक जो स्टॉक मार्केट को रिलेट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारा मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए। हम अपने मेंबर्स के साथ में इसी तरह की कुछ इन्फॉर्मेशन हमेशा शेयर करते रहते हैं। ठीक है, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए स्टॉक पे जो भी पैसे लगाएंगे थोड़ी सी खुद की रिसर्च एनालिसिस ज़रूर कीजिएगा और टाइम टू टाइम ट्रैक करते जाइएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.